Welcome to the channel guys. हम पहुंच चुके हैं ashtamundi के club mahendra resort and hotel में। यहाँ हो रहा है हमारा वेलकम और हम थोड़ा सा पहले होटल लुकआउट कर लेते हैं। यहाँ आपको ऑप्शन मिल जाता है होटल रूम, रिसोर्ट और हाउस बोट का। तो हमने हाउस बोट बुक किया है और ये है हमारा हाउस बोट, टाइनी सा एंड ब्यूटीफुल सा। ये हमारा लगेज है जो ऑलरेडी आ चुका है। ये है बड़े से मिरर में मैं। पहले हम फटाफट कर लेते हैं रूम टूर। ये हमारा वॉशरूम और बाथरूम ऑल इन वन है, बड़े अच्छे से मैनेज्ड है यहाँ का एवरीथिंग। एंड आपको बड़ा सा बाथिंग एरिया भी मिल जाता है। पतला सा कॉरिडोर है, यहाँ आपको दो रूम मिल जाते हैं जो एक दूसरे से अटैच्ड है। ये है पहला मेरा रूम, दूसरा मम्मी पापा का रूम है। चलते हैं रूम के अंदर। तो ये ओपन किया मैंने अपना रूम और ये है हमारा रूम। छोटा है बट बढ़िया है। विंडो के बाहर दिखाती हूँ, कुछ खास नहीं है बट आपको बाहर से पानी ही पानी दिखेगा। हाँ जी, अब मैं ओपन करती हूँ मम्मी का रूम। यहाँ सब रिलैक्स कर रहे हैं, सुबह के जर्नी से सब थके हुए हैं। काफ़ी अच्छा वेल डेकोरेशन है रूम का, सारी वुड फिनिशिंग है। थोड़ी सी स्टूपिड बात है बट हॉलीवुड की हॉरर मूवी की वाइब्स मुझे आ रही थी। रात को मैं बहुत डरने वाली हूँ। <laughs> ऐसे तो देखा है मैंने वहाँ पे सारे वुड वाले घर, है ना। चलो छोड़ो। ये है बालकनी, ज़्यादा कुछ नहीं है, दूर तक सिर्फ पानी ही पानी दिखेगा और साथ में मच्छर भी दिखेंगे अगर आपने शाम को डोर बंद नहीं किए तो। ये हमारा one night stay house boat का रूम टूर। दिन में तो बड़ा अच्छा लग रहा था, रात को भी प्लीज़ मुझे अच्छा लगे, डर ना लगे बस।
के लिए, क्योंकि सुबह अर्ली मॉर्निंग ही हम निकले थे सेवन ओ क्लॉक, तो टाइम नहीं था रेडी होने का। एंड uh, अभी हम हाउस बोट पर हैं। फर्स्ट uh, हम रुके थे कश्मीर में हाउस बोट एंड अभी हम uh, केरला ashtamundi में रुके हैं हाउस बोट पे। काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस है। वन नाइट का हमारा स्टे है और हमने यहाँ पे बुफे भी लिया है फॉर थ्री मील। तो यस, मैं अभी एंजॉय करूँगी हमारा लंच इन बुफे। तो चलते हैं।
हम पहुँचे रेस्टोरेंट लंच करने। आज मेरा वेज डे है तो देखते हैं वेज में क्या क्या ऑप्शन मिलेगा मुझे। मैंने लिया दाल फ्राई, दही rice, vegetables, pulao and salad. And गर्मी थी तो दही खाना बहुत ज़रूरी है और बिना चीनी के मुझे दही बिल्कुल नहीं भाता। पाइनएप्पल मेरा फेवरेट है तो उसे देख के थोड़ा मन किया फ्रूट्स भी खा लेती हूँ और उसके साथ मैंने खाए थे पीस ऑफ नान। जब भी मैं बुफे खाती हूँ तो मैं सोचती हूँ कि थोड़ा थोड़ा सब कुछ टेस्ट करूँ।
बोले थे ना।
प्लेट देख रहे हैं, मेरा फेवरेट पार्ट है डिज़र्ट का। चलो टेस्ट करते हैं।
कुछ छेना है ना, छेना और मैंगो ना कुछ,
हाँ अच्छा लगा। बहुत ज़्यादा मीठा है, बहुत ज़्यादा मीठा वो भी हम नहीं खाए।
ये गुड़ वाला ये तो अच्छा।
वो नहीं अच्छा।
गुड़ में ना लग रहा है वो चावल का आटा का कुछ करके डाला है ना, पाटी सापटा ये अच्छा है और नरम है, अच्छा है, बहुत अच्छा है।
पाटी सप्टा की तरह बनाया है।
लंच करके हम रूम में आ गए। यहाँ कुछ खास करने को है नहीं, सिर्फ आराम ही आराम है। थोड़ा टाइम के बाद शाम हो गई और मैंने बनाई अपने मम्मी के लिए चाय। I love चाय, मुझे बहुत पसंद है, बट मैं जब घर में होती हूँ सिर्फ एक टाइम ही चाय पीती हूँ बिकॉज ऑफ शुगर। सब यहाँ गप्पे लगा रहे हैं, रात हो गई, डिनर का टाइम हो गया, हम गए बाहर एंड आप रात का नज़ारा देखिए, सन्नाटा देखो भाई। सब मुझे डरा रहे थे कि रात को कोई गेट नॉक करे तो डोर ओपन मत करना, तुम्हारा रूम सबसे पहले आएगा, तो बी अवेयर। स्टार्टर में गोलगप्पे थे जो काफ़ी अच्छे थे। देन मैंने ट्राई किया पास्ता, नूडल्स, मंचूरियन। स्टार्टर काफ़ी अच्छा था क्योंकि मेरा आज वेज डे है, तो मैंने ट्राई किया दाल फ्राई, भाजी, Kerala rice with papad. Next बारी थी डिज़र्ट की। मैं इतना मीठा खा रही हूँ ना कि मुझे मुझ पर तरस आ रहा है एंड मेरा फेवरेट खीर था आज।
मीठा है, खाली क्रीम है, नारियल फ्लेवर दे दिया है। येलो केक ही अच्छा, वही खाओ, वो भी केक खा लो। हाँ एकदम सॉफ्ट है, एकदम आज का ही केक है लग रहा है ताजा।
ये है गुड मॉर्निंग हाउस बोट वाली। आज हमें फटाफट सुबह करना है क्योंकि हम जाएंगे जटायु। तो हम रेडी हो गए और चले गए रेस्टोरेंट। क्या कर रहे हैं, ब्रेकफास्ट कर रहे हैं क्योंकि हमारा बुफे बुकड है। इस बार मैं इतना खा रही हूँ ना कि केरला के ट्रिप के बाद मेरे चार केजीज वेट बढ़ने वाले हैं। आज लिया ब्रेकफास्ट में पराठा, आलू की सब्जी, इडली चटनी एंड थोड़ा सा ओट्स ट्राई करने के लिए और चना राइस कोकोनट वाला लिया था क्योंकि मुझे सब कुछ टेस्ट करना है। फिर मैंने बनाई अपनी चाय चीनी डाल के, जो काफ़ी अच्छा था। वहाँ से निकलकर हम जाने लगे जटायु। यहाँ से हम जाएंगे त्रिवेंद्रम, वहाँ भी हमारा स्टे है। लो जी, हम पहुँच गए जटायु अर्थ सेंटर। यहाँ दो बार टिकट लेना पड़ेगा, पहला रोपवे के लिए जो नीचे से आपको ऊपर ले जाएगा और दूसरा जटायु देखने के लिए। टिकट तो हमने ले लिया था, फिर हमने किया थोड़ा वेट हमारा टर्न आने का। ये केबल कार रुकती नहीं है, स्लो होती है, तो आपको फटाफट चढ़ना पड़ता है दौड़ते हुए कुछ इस तरीके से। कुछ मिनटों में हम पहुंच जाएंगे जटायु। आप देख सकते हैं जटायु का यहाँ स्टैचू है, बड़ा सा, बहुत बड़ी एरिया में बनाया गया है। बहुत अच्छी हवा चल रही थी, व्यू बहुत अच्छा था, बट एक ही प्रॉब्लम थी, जलाने वाली धूप। दस मिनट भी अगर आप खड़े हो गए ना धूप में बिना कैप और बिना स्कार्फ के, तो आप पूरे टैन हो जाओगे। श्री राम जी के सोने की मूर्ति है यहाँ पर, साथ ही साथ श्री राम जी के पद चिन्ह भी आपको देखने को मिल जाएगा, जैसा कि इसमें लिखा हुआ है। ये दिया जो यहाँ हमेशा जलता है और ये है श्री राम जी के पद चिन्ह।
धूप नहीं हो, वेदर अच्छा हो तो यहाँ बहुत ही अच्छा टाइम स्पेंड होगा, बट हमें जल्दी निकलना पड़ा क्योंकि हम पूरा डिहाइड्रेट हो गए थे। फिर मैंने वहाँ पिया नींबू पानी का ठंडा शिकंजी सब्जा बीच के साथ, जो वहाँ पे उस टाइम ना अमृत जैसा लग रहा था। हमेशा की तरह रियान फिर से अटक गया गेम एरिया में। फिर वहाँ से निकल कर हम पहुँचे त्रिवेंद्रम हमारे होटल में। चेक इन करने में लगा थोड़ा सा टाइम, फिर हम गए अपने रूम में। यहाँ हमें टू डेज स्टे करना है क्योंकि शाम हो गई थी, सोचा हम बीच घूम के आएँ, तो हमें ड्राइवर ने ना kovalam beach बोल के किसी और बीच में लेके चलाया। I don't know ये कौन सा बीच है, बट काफ़ी रश था वहाँ पे और काफ़ी अच्छा भी लग रहा था। Trivandrum में आज हमारा सेकेंड डे है। मैं रेडी हो चुकी हूँ, अब मैं जा रही हूँ ब्रेकफास्ट करने। होटल में हमने बुफे लिया है। रियान के लिए मैंने बनवाया डोसा, क्योंकि आज मेरा नॉन वेज डे है काफ़ी दिनों के बाद, तो मैंने चिकन एंड ग्रीन पूरी खाई जो टेस्ट में काफ़ी ठीक ठाक थी। कुछ अलग तरीके से मैंने चाय बनती हुई देखी, मैं पहली बार ऐसा चाय पी रही हूँ। अगर आपको नाम पता हो तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना, बट टेस्ट काफ़ी अच्छा था चाय का। फिर मैंने ट्राई किया cheese egg with toast and कुछ fruits and tomato juice.
Tomato juice ये भी कुछ स्वाद ही नहीं है इसमें।
पहली बार ट्राई कर रही थी और पीने के बाद अजीब ही टेस्ट लग रहा था, तो आई नीड टू ईट कुछ और फ्रूट्स। देन हम गए Trivandrum के लुलु मॉल में और हम गए पीवीआर, क्योंकि हमारे पास थोड़ा टाइम था तो हमने सोचा एक मूवी देख लिया जाए। गेस हम कौन सा मूवी देखने गए? तो झूठी मैं मक्कार बहुत दिनों के बाद प्रॉपर बिरयानी खाया अरसलान का, जो बहुत अच्छा टेस्ट कर रहा था। फिर हमने किया थोड़ा सा शॉपिंग रियान के लिए। उसके बाद हम गए पोथीज। मुझे सिल्क की साड़ियाँ अच्छी लगती हैं बट सॉफ्ट वाली, तो मुझे चाहिए था रेड कलर में, प्रॉपर वाला रेड, हाँ वो मेरे पास नहीं है, तो मुझे फाइनली मिल गया, तो मैंने इस साड़ी को बाय किया है वहाँ से। नेक्स्ट मॉर्निंग हम गए जनार्दना स्वामी टेम्पल, जो कि वर्कला बीच में है। काफ़ी सुंदर वहाँ पे शंकर भगवान की बड़ी सी मूर्ति है, तो काफ़ी अच्छा लग रहा था। नेक्स्ट हम पहुँचे kovalam beach, जो कि बहुत फेमस है वहाँ पर। बस यहीं तक ही था हमारा केरला का जर्नी एंड टूर। आशा करती हूँ आपको पसंद आए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर एंड बाय।